गुड मॉर्निंग बच्चों। आपके पास इलेवन डेट में वर्कशीट आई थी फोर है ना, जिसमें हिंदी टेक्स्ट का पार्ट सिक्सटीन आपको कराया गया था और ग्रामर में विलोम शब्द आपको कराए गए थे। ठीक है, पार्ट सिक्सटीन सागर माथा से लिया हुआ पार्ट है। एक मिनट मैं यहाँ लिख देती हूँ तो आपकी आपको पता रहे, विलोम शब्द कराए गए थे हिंदी ग्रामर में। ठीक है, पार्ट सिक्सटीन सागर माथा से लिया गया था। सागर माथा आपको पता है, एवरेस्ट को नेपाली भाषा में हम सागर माथा कहते हैं, है ना। उसके मैं आपको सॉल्यूशन बता रही हूँ, आप इनके आंसर मैच कर लीजिए। शब्द अर्थ है दल, शब्द इसका अर्थ है समूह। तस्वीर इसका अर्थ चित्र है और इसका आपको वाक्य बनाना है। ठीक है, मैंने थोड़ा सा आपके सुविधा के लिए लिख दिया था चित्र, क्योंकि कई बच्चे तस्वीर, पेंटिंग इस सब में कंफ्यूज जाते हैं। तस्वीर को आपका वाक्य बनाना है, जैसे बछेंद्री पाल अपने साथ वो लेके गई थी ना, दुर्गा माता की तस्वीर, इसमें बताया गया है कि दुर्गा की तस्वीर लेके गई थी, है ना, दुर्गा का एक चित्र, एक पोस्टर वो लेके गई थी वहां पर। तो आपको तस्वीर का वाक्य बनाना है, आप कुछ भी वाक्य बना सकते हो। मेरे पास पापा की तस्वीर है, मेरे घर में देवी माँ की तस्वीर है, मेरे घर में दादाजी की तस्वीर है, है ना, मैं अपने पास माँ की तस्वीर रखता हूँ या रखती हूँ। इस तरह से वाक्य बना सकते हो। हमारे घर में सुंदर सुंदर तस्वीरें लगी हैं। ठीक है, कुछ भी तस्वीर का आप वाक्य बना सकते हो, वाक्य सही होना चाहिए। खाली स्थान भरो। एवरेस्ट को नेपाली भाषा में क्या कहते हैं? सागर माथा कहते हैं। सही गलत आपको बताना है। भारत की पहली महिला बछेंद्री पाल है जो एवरेस्ट पर चढ़ी थी, सही है। वे लक्ष्मी माँ की तस्वीर अपने साथ ले गई थी, ये गलत है। वो किसकी अपने साथ तस्वीर लेके गई थी बच्चों? दुर्गा माँ की। इस ये भी आप वाक्य में लिख सकते हो, बछेंद्री पाल दुर्गा माँ की तस्वीर अपने साथ लेके गई थी, है ना। मैं पढ़ने जा मैं एग्जाम देने जाती हूँ तो मैं या जाता हूँ तो मैं अपने साथ भगवान की तस्वीर ले जाता हूँ, कुछ भी लिख सकते हो। मिलान करो, मिलान करना है आपको 23 मई 1984, जिसको हम हिंदी में पढ़ते हैं 23 मई उन्नीस सौ चौरासी। यह हम किससे मैच करेंगे? इस दिन हिमालय पर चढ़ाई की थी बछेंद्री पाल ने। ठीक है, एवरेस्ट, एवरेस्ट को क्या कहते हैं? सागर माथा। छह, छह कौन थी? महिलाएं थी जिन्हें चुना गया था एवरेस्ट पर चढ़ने के लिए। आशीर्वाद, आशीर्वाद किसका मिलता है? माता पिता का। ठीक है, विलोम शब्द आपको लिखना है, गुण का दोष है, पूर्व पश्चिम। उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? विलोम शब्द। ये प्रश्न के फॉर्म में भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, आंसर के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है और मैचिट की तरह भी। ठीक है, सही शब्द आपको छांटना है इसमें से। सुख, सुख का सही विलोम शब्द क्या है? दुख। आगे, आगे का सही विलोम शब्द है पीछे। ठीक है बच्चों, ये वर्कशीट अपनी मैच कर लेना। अगर आपके आंसर सही है तो गुड, और अगर गलत है तो आप उनको दोबारा लर्न करेंगे। ओके, नेक्स्ट है जो कल आपके पास वर्कशीट आई थी, हिंदी टेक्स्ट में है पार्ट सेवनटीन, और हिंदी ग्रामर में है महीनों के नाम, ठीक है। कैसे रह गया यहाँ, एक मिनट में लिख देती हूँ आपको महीनों के नाम। दिन और महीने वाला लेसन है ना, वो आपका इस बार सिलेबस में है महीनों के नाम, ठीक है। शब्द अर्थ आपको लिखने हैं। शब्द विश्वास का अर्थ है भरोसा। वाक्य प्रयोग है मदद। मदद बहुत आसान शब्द है बच्चों, इसके कितने भी सारे आप वाक्य बना सकते हैं। मैं गरीबों की मदद करता हूँ, मैंने अपने दोस्त की मदद की, करता हूँ या करती हूँ, है ना, वो अंडरस्टूड है गर्ल्स के लिए। मैंने गरीबों की मदद करती हूँ, मेरे दोस्त ने गरीब की मदद की, मुझे मदद करना पसंद है, है ना, मेरे माता पिता हमेशा मदद करते हैं, हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए या हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए, है ना। आप कुछ भी वाक्य बना सकते हो। मेरे दोस्त ने मेरी मदद की, या मैंने अपने दोस्त की मदद की, या मैंने अपनी सहेली की मदद की, मेरी सहेली मेरी मदद करती है, किसी भी तरह से कोई भी वाक्य आप बना सकते हो। इसके बाद खाली स्थान है, नदी के किनारे शेर टहल रहा था। दलदल में कौन फंस गया था बच्चों? ब्राह्मण फंस गया था, है ना, दलदल में ब्राह्मण फंसने लगा। सही गलत आपको बताना है। शेर बहुत कमजोर था, सही। ब्राह्मण लालची नहीं था, गलत। ब्राह्मण लालची था इसीलिए फंस गया था वो, है ना। किसने कहा मैं अभी आया? शेर ने। कब कहा था? जब ब्राह्मण दलदल में फंस गया था और वो उसको बचाने के लिए बुला रहा था। यात्रियों मेरे पास आओ, ये किसने कहा था? शेर ने कहा था। कब कहा था शेर ने? जब शेर को कंगन मिल गया था और शेर यात्रियों को लालच दे रहा था अपने पास आने के लिए। खालिस्तान आपको बढ़ना है। एक साल में बारह ट्वेल्व महीने होते हैं। वर्ष का, वर्ष मतलब साल, साल का दसवां महीना कौन सा है? अक्टूबर। अगर बच्चों ये नौवां, दसवां, आठवां इस तरह से आपको पूछने के लिए एग्जाम में आए तो आप अपने फिंगर्स से जनवरी, फरवरी, मार्च इस तरह से काउंट करके गिन सकते हो कौन सा महीना कौन से नंबर पर है, ठीक है ना। सही गलत आपको बताना है। रविवार का दूसरा नाम इतवार है, सही। एक सप्ताह, सप्ताह मतलब वीक, एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, सही। इनमें आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हो सप्ताह में और दिन के महीनों में, सॉरी महीनों के दिनों में, है ना, तो याद रखना। कौन से महीने में सबसे कम दिन होते हैं? सबको पता है फरवरी। फरवरी में कितने दिन होते हैं? ट्वेंटी एट। बाकी महीनों में थर्टी और थर्टी वन होते हैं, है ना। सिर्फ फरवरी में ट्वेंटी एट होते हैं और लीप ईयर में फरवरी में ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। ये आपको बताया था मैंने भी क्लास में, ठीक है ना। तो ये ध्यान से आप वर्कशीट करेंगे। आज जो आपकी वीडियो है हिंदी टेक्स्ट में पार्ट एटीन की वीडियो है। पार्ट एटीन हमारा भारत का झंडा, हमारे झंडे की एक कविता है, है ना। इसमें देखो बच्चा कितनी गर्व से खड़ा होकर अपने झंडे को सैल्यूट कर रहा है, उसको कितना गर्व है अपने झंडे पर, अपने देश पर। बच्चा कविता पढ़ रहा है, मेरा झंडा मेरा झंडा मेरे भारतवर्ष का झंडा। वो अपने झंडे के बारे में कहलाता है, उसे गर्व है अपने झंडे को, झंडे पर। हमारा झंडा कौन सा है? तिरंगा। तिरंगा क्यों कहते हो बच्चे? बच्चों इसको तिरंगा इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें तीन रंग है, केसरिया, सफेद और हरा, है ना। सबसे ऊपर केसरिया रंग है जो वीरता का प्रतीक है, ये इस पोएम में बताया गया है। बीच में सफेद रंग है जो शांति का प्रतीक है और सबसे नीचे हरा रंग सुख समृद्धि का प्रतीक है। ये हमारी फसलों से रिलेटेड है। हरा रंग किससे रिलेटेड है? फसलों से बच्चों, क्योंकि भारत एक कृषि प्रधान देश है। हमारे देश में कृषि सबसे ज्यादा होती है और कृषि फसलों से संबंधित है, है ना। तो फ़सलें अच्छी होती हैं, हमारे देश हमारे देश में सुख है, हमारे देश में समृद्धि है, इसलिए हरा रंग सुख समृद्धि से, फ़सलों से रिलेटेड है। तो हरा रंग, सॉरी, नारंगी रंग वीरता का प्रतीक है, सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है और हरा रंग सुख और समृद्धि का प्रतीक है, ठीक है। बीच में देख रहे हो आप, ये अशोक चक्र है, कविता में बताया गया है अशोक चक्र के बारे में। ये अशोक चक्र है, इसके अंदर ये जो लाइंस लगी हुई है ना बच्चों, ये इनको हम चौबीस, सॉरी, इनको हम तीलिया बोलते हैं और ये चौबीस, ट्वेंटी फोर होती है, जो हमें हमेशा आगे बढ़ने की प्रेरणा देती हैं। चौबीस घंटे होते हैं ना एक दिन में, तो चौबीस घंटे काम करने की, आगे बढ़ने की प्रेरणा देती हैं, ठीक है। इसलिए अपने देश के झंडे का हमेशा सम्मान करना चाहिए, ये इस कविता में बताया गया है। इसका हम छोटा सा वर्क है, वर्क करेंगे। पार्ट एटीन, शब्दार्थ लिखना है, उच्च, उच्च का अर्थ लिखना है, संदेश, संदेश का अर्थ आपको लिखना है, पंक्तियाँ आपको पूरी करनी है। हरा रंग है डैश, सुख डैश लाता है, हरा भरा ये डैश है मेरा, ये डैश सुनाता है, ठीक है। चार लाइन है, चार ही शब्द आपको लिखने हैं। भारत के झंडे में कितने रंग हैं, मैं नहीं लिखा, भारत के झंडे में आएगा यहाँ पर। भारत के झंडे में कितने रंग हैं, भारत के झंडे को क्या कहते हैं, ठीक है। दोनों अलग अलग प्रश्न है, पहले प्रश्न इस लिखेंगे, फिर इसका उत्तर, फिर दूसरा प्रश्न उसका उत्तर, ठीक है। खाली स्थान आपको भरने हैं। अशोक चक्र में डैश तीलियाँ होती हैं, डैश रंग शांति का प्रतीक है, हरा रंग डैश और समृद्धि का प्रतीक है, नारंगी रंग डैश को दर्शाता है या डैश का प्रतीक है। अशोक चक्र आराम करने का संदेश देता है, सही है या गलत है ये आपको बताना है। हमारे झंडे का मैं, सॉरी, हमारे झंडे में पाँच रंग है, ये आपको बताना है। हमारे झंडे में पाँच रंग है, ठीक है, ये आपको बताना है सही है या गलत है, ठीक है। छोटी सी वर्कशीट है, हिंदी की कॉपी में आप लोग करेंगे, ध्यान से आप लोग वर्क करिए, आपका रिवीजन है ये, आपके एग्जाम की तैयारी इन्हीं के थ्रू होती रहेगी। जब तक ऑनलाइन क्लास चल रही है उसके बाद तो क्लास में कराएँगी, ठीक है। Thank you children, have a nice day.